मुझे याद है उस दिन जब हम ट्रक में सामान भरकर दरबारगढ़ पहुँचे थे और हम सब रिक्शा में गए थे। जैसे ही हम घर के आंगन में पहुँचे तो मुझे अजीब सी बेचैनी होने लगी। कुछ ही देर में मज़दूरों ने पूरा सामान घर में ला दिया और माँ और दीदी घर सजाने में लग गए। मेरी नज़र घर के दरवाजे पर टिकी थी। वहाँ मुझे कुछ अजीब सा धागा नज़र आया। मैंने फ़ौरन वहाँ जाकर देखा तो वह धागा एक सफ़ेद धागा था जो पूरी तरह से ताज़े खून से सना हुआ था। यह सब देखकर तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने फ़ौरन पापा को बताया। हम सब ने पूरे घर की तलाशी ली तो पूरे घर में ऐसे ही खून से सने धागे मिलने लगे। कील के हॉल में से भी ऐसे ही धागे और सड़े हुए मांस के टुकड़े मिलने लगे। मकान मालिक के मुताबिक वह घर पिछले तीन महीनों से बंद पड़ा था। फिर ऐसी चीज़ें घर के अंदर कैसे पहुंची होगी, यह एक बड़ा सवाल था। पापा ने फ़ौरन मकान मालिक को यह किस्सा बताया, पर उन्होंने यह बोलकर बात को टाल दिया कि यह सब छोटे कीड़े मकोड़ों का काम होगा। मेरा पूरा परिवार जानता था कि ऐसा काम कीड़े मकोड़ों का नहीं हो सकता और सामान्य इंसान भी ऐसी हरकत नहीं करते हैं। पर फिर भी हम लोग वहाँ रहने के लिए मजबूर थे, क्योंकि पापा तीन महीने का किराया एडवांस दे चुके थे और वह मकान भी बड़ी मुश्किल से किराए पर मिला था। पहली ही रात में उन भयानक शक्तियों ने अपना कहर बरसाना शुरू कर दिया था। मेरी बहन बाथरूम में थी, तब अचानक बाथरूम के अंदर से धड़ाम से किसी के गिरने की आवाज़ आई। पापा और माँ ने दरवाज़ा तोड़कर देखा तो मेरी बहन अंदर बेसुध होकर पड़ी है। उसे करीब पंद्रह मिनट बाद होश आया। तब उसने कहा कि बाथरूम में कोई डरावनी आकृति है जिसने मुझको दीवार पर धक्का दे दिया और मैं गिर पड़ी। यह बात सुनकर मेरे तो पसीने छूट गए। मेरे पापा और माँ भी सदमे में आ गए। हमें समझ नहीं आ रहा था कि हम करें तो करें क्या। मेरे पूरे परिवार ने वह पूरी रात जागते हुए बिताई। सुबह पापा थके हारे काम पर चले गए। माँ रसोई में खाना पकाने लगी और मैं ब्रश करने लगा। तभी मेरी नज़र घर की दीवारों पर पड़ी। मैंने देखा कि सभी दीवारों से खून की धाराएं रिस रही थी। मेरी तो cheekh निकल गई। मैंने माँ को रसोई में जाकर बताने का फ़ैसला किया। जैसे ही मैं किचन में दौड़ कर गया तो मेरे तो होश उड़ गए। गैस की नली निकली हुई थी, एलपीजी की बाटली में आग लगी हुई थी और मेरी माँ रसोई में फ्लोर पर ठीक वैसे ही गिरी थी जैसे कि मेरी बहन बाथरूम में बेसुध होकर गिरी थी।
मैंने तुरंत सिलेंडर की सप्लाई बंद की, आग बुझाई और माँ को पानी छींट कर जगाया। माँ ने कहा, इस घर में कोई भयानक बूढ़ा प्रेत घूम रहा है और उसी ने किचन में आकर चिल्लाते हुए मेरे सिर पर किसी बोथड़ लकड़े से वार किया था। मेरी बहन और मेरी माँ दोनों उस प्रेत के वार का शिकार हो चुकी थी और मुझे अब यह डर सता रहा था कि कहीं वह प्रेत मेरे परिवार में किसी की जान न ले ले। मैंने फ़ौरन पापा को घर लौटने को कहा। पापा के घर आते ही मैंने पापा से जिद की कि हम आज ही इस घर को छोड़कर चले जाएंगे, चाहे हमें फुटपाथ पर ही क्यों ना रहना और सोना पड़े। रात तक पापा से बातचीत करने के बाद हमने फैसला लिया कि दूसरे दिन सुबह में हम तीन महीने का किराया छोड़कर उस घर को खाली कर चले जाएंगे। शायद वही हमारी सबसे बड़ी गलती थी। हमें उसी रात वहाँ से निकल जाना चाहिए था। उस रात करीब तीन बजे मुझे किसी के कराहने और रोने की आवाज़ आने लगी। मैं चौंक गया। उठकर देखा तो मेरे पापा रो रहे थे और उनकी साँसें फूल चुकी थी। मैंने माँ को और दीदी को तुरंत उठाया। पापा कुछ बोल नहीं पा रहे थे, बस दीवार की ओर देखकर फटी आंखों से इशारा किए जा रहे थे। मैंने फ़ौरन परिस्थिति को ध्यान में रखते हुए फैसला ले लिया कि अब हम इस घर में एक पल भी नहीं रुकेंगे। माँ को बोला कि अलमारी में गहने और पैसे लेकर दीदी को साथ लेकर अभी घर से बाहर निकल जाओ। माँ ने ठीक वैसा ही किया जैसा मैंने कहा। फिर मैंने रात को अपने कुछ दोस्तों को बुलाया और पापा को हॉस्पिटल पहुंचाया। पापा जब ठीक हुए तब उन्होंने कहा कि रात में एक भयानक परछाई दीवार से बाहर आई थी और उसने किसी वजनी हथियार से मेरे दिल पर वार करना शुरू कर दिया था और फिर वह परछाई दीवार में गायब हो गई। उसके बाद मेरे दिल में तेज़ दर्द सा शुरू होने लगा। उसके बाद मुझे कुछ याद नहीं। डॉक्टर ने कहा कि मेरे पापा को माइनर हार्ट अटैक हुआ था। भगवान का शुक्र है कि मेरे पापा की जान बच गई, वरना उस घर के प्रेतों ने तो मेरे परिवार को मारने की ठान ही ली थी। उस रात के बाद दोबारा हम कभी भी उस घर में नहीं गए। सामान भी मज़दूरों ने ही पैक करके बाहर निकाला और मेरे दोस्तों की मदद से आज हमारा खुद का मकान भी है। उस रात भी मेरे परिवार को रहने की जगह मेरे दोस्तों ने ही दी थी। यह कहानी यहीं समाप्त होती है।